మీలాంటి ఎక్స్పీరియన్స్ భక్తుడితో యాత్రకు వెళ్ళడం నా అదృష్టం. అసలు నువ్వు పాకిస్తాన్ ఎందుకు వచ్చావు?
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rajdeep Sajwan और आज हम बात करेंगे Gopichand की सुपरहिट फिल्म Sahasam यानी The Real Jackpot के बजट, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी वीडियो ला सकूं। दोस्तों, Sahasam एक तेलुगु लैंग्वेज में बनी एक एडवेंचर एक्शन फिल्म थी जो कि 12 जुलाई 2013 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में हमें मुख्य भूमिका में नजर आए थे Gopichand सर, Tapsi Pannu, Shakti Kapoor, सुमन, पारू गंभीर, राज सिंह अरोड़ा, अली, सूर्या और नारायण मूर्ति। इस फिल्म के डायरेक्टर थे चंद्रशेखर येलती और प्रोड्यूसर थे बी वी एस एन प्रसाद। इस फिल्म की कहानी लिखी थी खुद डायरेक्टर चंद्रशेखर येलती ने और फिल्म में म्यूजिक दिया था श्री कोमलनी ने। वहीं इस फिल्म के बजट की बात करें तो फिल्म का कुल बजट 30 करोड़ था और उसने बॉक्स ऑफिस पर 90 करोड़ की शानदार कमाई की थी और ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। इसके अलावा इस फिल्म के गानों की बात करें तो इस फिल्म में टोटल 5 गाने थे और सभी के सभी गाने सुपरहिट साबित हुए थे। फिल्म की रेटिंग की बात करें तो इस फिल्म को पॉपुलर वेबसाइट IMDb पर 80,000 से भी ज़्यादा लोगों ने 10 में से 6.6 की अच्छी रेटिंग दी है। और फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म में Gopichand सर ने एक गौतम कुमार वर्मा नाम के एक सिक्योरिटी गार्ड का किरदार निभाया था जो जल्दी से जल्दी अमीर बनना चाहता था। फिर एक दिन बारिश के कारण उसकी छत टूट जाती है और उसे एक पोटली मिलती है जिसके अंदर एक डायरी रखी गई थी। इसे पढ़कर उसे पता चलता है कि उसके दादा ने पाकिस्तान में हीरे जवाहरात छुपा रखे हैं और उसे पाने के लिए वह श्रीनिधि के साथ पाकिस्तान जाता है और उस जगह का पता लगाने की कोशिश करता है जहां पर उसके दादा ने हीरे जवाहरात छुपा रखे थे और इसमें उनकी एक पाकिस्तानी लड़की मदद करती है। और इसी दौरान एक सुल्तान नाम का आतंकवादी उन्हें पकड़ लेता है और उनकी मदद से वह उस खजाने को पाने की कोशिश करता है और बाद में गौतम और सुल्तान उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर खजाना होता है। तभी सुल्तान श्रीनिधि को मारने की कोशिश करता है जिसमें सुल्तान की मौत हो जाती है और खजाना गौतम को मिल जाता है। तो दोस्तों, ये थी इस फिल्म की कहानी। अब बात करते हैं फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों डायरेक्टर चंद्रशेखर येलती साउथ के एक मशहूर डायरेक्टर हैं जो कि एंथी, प्रणयम, विकास एक्सप्रेस, ओक्काडू और वांटेड जैसी कई सुपरहिट फिल्में बना चुके हैं और ये उनकी Gopichand के साथ दूसरी फिल्म थी। इससे पहले वे उनके साथ 2007 में सुपरहिट फिल्म ओक्काडू बना चुके थे। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों पहले इस फिल्म में लीड हीरोइन का रोल तमन्ना भाटिया को ऑफर किया गया था, लेकिन वह किसी दूसरी फिल्म में बिजी थी जिस कारण ये रोल Tapsi Pannu को मिल गया और Tapsi Pannu की Gopichand के साथ ये दूसरी फिल्म थी।
इससे पहले वे उनके साथ 2011 में फिल्म मोगुड़ू में काम कर चुकी थी। फैक्ट नंबर तीन, दोस्तों इस फिल्म में जो पाकिस्तान का सीन दिखाया गया था उसकी शूटिंग गुजरात और हैदराबाद के रामोजी स्टूडियो में हुई थी। इस फिल्म के लिए एक स्पेशल सेट बनाया गया था जिसमें काफ़ी सारे ग्राफिक्स का इस्तेमाल किया गया था। फैक्ट नंबर चार, दोस्तों इस फिल्म में सुल्तान का किरदार बॉलीवुड एक्टर Shakti Kapoor ने निभाया था और ये साउथ में उनकी पहली डेब्यू फिल्म थी। फैक्ट नंबर पाँच, दोस्तों पहले इस फिल्म का टाइटल Jackpot ही रखा जाना था, लेकिन बाद में डायरेक्टर को लगा कि ये एक एडवेंचरस फिल्म है, इसलिए उन्होंने इस फिल्म का नाम बदलकर Sahasam रख दिया। फैक्ट नंबर छः, दोस्तों अपने एक इंटरव्यू में डायरेक्टर चंद्रशेखर येल्दी ने बताया था कि वे काफ़ी समय से एक एडवेंचरस फिल्म बनाना चाहते थे और इस फिल्म को बनाने का आइडिया उनके दोस्त प्रशांत ने ही दिया था, जिन्होंने इस फिल्म के डायलॉग लिखे थे। तो दोस्तों ये थे इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी वीडियो ला सकूँ।